नमस्कार, आप सभी का हार्दिक स्वागत anvira education के इस youtube channel पर और मैं संपत लीड आप सभी को राजस्थान कंप्यूटर अनुदेशक भर्ती की तैयारी करवा रहा हूँ, जिसके अंदर हम जो है operating system के कॉन्सेप्ट को पढ़ रहे हैं और इसी operating system के अंतर्गत आज हम जो है दो टॉपिक्स को पढ़ने वाले हैं, जिसके अंतर्गत हम पहला मल्टी लेवल क्यू शेड्यूलिंग के बारे में और दूसरा file allocation मेथड के बारे में जानने वाले हैं। और वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी से हमेशा की तरह और रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि जो भी साथी आप में से anvira education चैनल को सपोर्ट कर रहे हैं तो प्लीज इस वीडियो को आगे जरूर शेयर कीजिएगा। आपका हर एक लाइक और शेयर जो है हमें भी मोटिवेशन देता है, हमें भी इसी प्रकार के वीडियो बनाने में हेल्प करता है। चलिए शुरू करते हैं आज की इस क्लास को। तो देखिए, सबसे पहले मैं जो है आपके लिए मल्टी लेवल क्यू शेड्यूलिंग के बारे में बात कर रहा हूं। मल्टी लेवल क्यू शेड्यूलिंग मतलब जिसमें एक से ज्यादा लेवल हो, जो ऐसी क्यू जिसके अंदर एक से ज्यादा लेवल पर जो है उसको शेड्यूल किया जाए किसी भी प्रोसेस को। सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। अब समझिए, यहां पर इसको एक एक करके समझते हैं। मल्टी लेवल क्यू शेड्यूलिंग में रेडी क्यू को विभिन्न क्यू में विभाजित किया जाता है। प्रत्येक क्यू में प्रोसेस को उसकी प्रायोरिटी के अनुसार स्टोर किया जाता है। अब बात यहां पर रेडी क्यू की आ रही है, तो आपने मेरा operating system का सबसे पहला वीडियो देखा होगा जिसके अंदर मैंने आपको operating system के अंतर्गत एक प्रोसेस होती है वो कौन-कौन से स्टेट से होकर वो जो है टर्मिनेट तक जाती है। तो वहां पर मैंने आपको बताया था कि एक कोई प्रोसेस होती है जब सेकेंडरी मेमोरी में होती है तो जैसे उसको एग्जीक्यूट किया जाता है तो एग्जीक्यूट होते ही पहला स्थान वो होता है कि वो रेडी होती है एग्जीक्यूट होने के लिए। तो यहां पर यह बात इस रेडी क्यू की कर रही है। रेडी की बात जो है आपको पता होगा रनिंग में जाती है। तो ये जो रेडी क्यू को विभिन्न क्यू में बांट देता है। अब ये रेडी है क्यू, इसके अंतर्गत भी जो है इसको अलग-अलग लेयर्स या अलग-अलग क्यू में इसको बांट दिया जाता है, ठीक है ना। प्रत्येक क्यू में प्रोसेस को उसकी प्रायोरिटी के अनुसार स्टोर कर दिया जाता है। बहुत ही शानदार कॉन्सेप्ट है कि भाई आपकी एक प्रोसेस आई है, अब ये प्रोसेस जो है यहां पर इस रेडी क्यू में आई है। तो रेडी क्यू में आते ही क्या होता है भाई, देखो रेडी क्यू में आते ही क्या होता है कि इसके अंदर भी ऐसा नहीं है कि भाई सभी प्रोसेस को कंटिन्यूस लगा दिया, इसमें भी क्या होता है कि इन प्रोसेस को पहले इनके वर्गों के अनुसार, इनकी कैटेगरी के अनुसार बांट दिया जाता है। अब कैटेगरी किस प्रकार डिफाइन की जाएगी, तो कैटेगरी डिफाइन की जाती है प्रायोरिटी के बेस पर। प्रायोरिटी सिंपल सा कॉन्सेप्ट है कि भाई इसमें से पहले किसे जो है रन करना जरूरी है। भाई जैसे सिस्टम वाले प्रोसेस होता है आपको पता है वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है, तो उसको पहले रखा जाता है ऊपर लाइन में, फिर उसके बाद उससे कम प्रायोरिटी वाली, उससे कम प्रायोरिटी ऐसे रखी जाती है। तो इस लाइन का मतलब ये है। अगला है मल्टी लेवल क्यू शेड्यूलिंग में जो हाई प्रायोरिटी वाली प्रोसेस होती है उसे सबसे ऊपर रखा जाएगा, जैसा कि अभी मैंने आपको बताया, और जो जिसकी प्रायोरिटी कम रहेगी उसको हम सबसे नीचे लेवल यानी लो लेवल के अंतर्गत रखते हैं। मल्टी लेवल शेड्यूलिंग में अगर किसी प्रोसेस को एक बार किसी क्यू को एलोकेट कर दिया जाए तो उस प्रोसेस को दूसरे क्यू को एलोकेट नहीं किया जाता है।
भाई एक क्यू है मान लो, इसको किसी एक प्रोसेस को दे दिया तो फिर ऐसा नहीं है कि भाई दूसरे प्रोसेस को भी ये क्यू दे दे, ऐसा नहीं होगा इसके अंतर्गत। इसलिए यहाँ पर यह कहा जा रहा है कि मल्टी लेवल क्यू शेड्यूलिंग में अगर किसी प्रोसेस को एक बार किसी क्यू को एलोकेट कर दिया जाए तो उस प्रोसेस को दूसरे क्यू को एलोकेट नहीं किया जा सकता। अर्थात प्रोसेस हमेशा उसके लिए क्यू में रहेंगे, उसी क्यू में ही रहेंगे। जो भी प्रोसेस है ना वो एक ही क्यू के अंतर्गत रखे जाएँगे। ऐसे नहीं कोई एक प्रोसेस स्पेशली बोल रहा है कि मुझे भी दो, ऐसा कभी नहीं होगा, ध्यान रखिएगा। मल्टी लेवल क्यू शेड्यूलिंग में जब तक टॉप लेवल क्यू में उपस्थित सभी प्रोसेस एग्जीक्यूट नहीं हो जाती है तब तक उसके नीचे वाले, उसके नीचे लेवल के क्यू में उपस्थित प्रोसेस एग्जीक्यूट नहीं होगी। मान लो कि ये प्रायोरिटी के अंतर्गत ये सबसे पहले रखी गई नंबर वन, नंबर टू, ये जब क्लियर होगी तब भी तीसरे की बारी आएगी, तीसरा क्लियर होगा तो ही चौथे की बारी आएगी। ये कहने का मतलब है इसका। मल्टी लेवल क्यू शेड्यूलिंग में प्रत्येक क्यू की अपनी अलग अलग शेड्यूलिंग एल्गोरिथम होती है। जरूरी नहीं कि सभी क्यू में एक ही शेड्यूलिंग एल्गोरिथम जो है वो अपने चाहिए, अलग अलग हो सकती है, कोई भी इसमें संशय की बात नहीं है। चलिए यहाँ पर अब बात करते हैं यहाँ पर एक एग्जाम्पल के साथ कि मल्टी लेवल क्यू शेड्यूलिंग जो होता है किस प्रकार काम करता है। तो एग्जाम्पल देखिए, मैंने यहाँ पर जो है क्यू को तीन भागों में बांटा है। पहला सिस्टम प्रोसेस के आधार पर, दूसरा इंटरेक्शन आधार पर और तीसरा है आपका बैच प्रोसेस के आधार पर। तो हाई प्रायोरिटी किसको देंगे भाई? सिंपल सा बात है कि आप यहाँ पर जो सिस्टम प्रोसेस होती है उसको देंगे, फिर उसके बाद इंटरेक्टिव प्रोसेस और उसके बाद बैच की प्रोसेस। ठीक है, अब इसमें देखो एफसीएफएस वगैरह, ये एसजेएफ और आरआर, इनके बारे में मैंने पूरा का पूरा वीडियो ब्रीफली पढ़ा रखा है। एफसीएफएस मतलब फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व के बारे में ये एल्गोरिथम जो है मैंने आपको पढ़ा रखा है। एसजेएफ यानी शॉर्टेस्ट जॉब फर्स्ट के बारे में भी पढ़ा रखा है और राउंड रॉबिन के बारे में भी मैंने आपको पढ़ा रखा है। ठीक है, तो आप जाके उनको देख सकते हैं वीडियोज को। अब देखिएगा इस उदाहरण में सिस्टम प्रोसेस की प्रायोरिटी सबसे ज्यादा है, इस सिस्टम प्रोसेस की सबसे ज्यादा हाई प्रायोरिटी है, इसलिए हम इसको सबसे टॉप में रखेंगे। इसी प्रकार बैच प्रोसेस जो है ये बैच, इसकी प्रायोरिटी कम है तो इसको हम लो लेवल में रखेंगे। ठीक है, अब देखिए ये जो अभी हमने जो भी बातें डिस्कस की है तो इससे संबंधित कुछ टर्म्स है। पहला है सिस्टम प्रोसेस, यानी ये सिस्टम जो प्रोसेस है इसके अंतर्गत क्या चीजें होती हैं। सिस्टम प्रोसेस operating system में बहुत प्रकार के सिस्टम प्रोसेस होते हैं, जैसे इंटरप्ट। यदि सिस्टम में इंटरप्ट आ गया है तो सिस्टम की सारी वर्किंग बंद हो जाती है, तो सबसे पहले operating सिस्टम की इंटरप्ट को ही एग्जीक्यूट करना जरूरी होता है। इंटरप्ट मतलब क्या है, कोई भी काम हो रहा है अब उसमें इंटरप्ट कुछ भी हो सकता है भाई, कोई भी जरूरी इंपोर्ट इंटरप्ट हो गया। मैंने आपको इसका एक जो है खाने का एग्जांपल लेकर भी वहां पर बताया था। इंटरप्ट मतलब आप कीबोर्ड से कुछ भी की प्रेस कर रहे हैं, मतलब कर रहे हैं तो एक इंटरप्ट वहां पर जनरेट हुआ, तो उसको operating सिस्टम के पास जो मैसेज गया है तो इसको सिस्टम प्रायोरिटी में रखा जाएगा और इसको करना जरूरी है भाई, पहले इसको करना जरूरी है क्योंकि यूजर ने हाथों हाथ इसको यहां पर इसको एग्जीक्यूट करवाया। ऐसी कोई प्रोसेस है जो जरूरी नहीं है तो उसको हम लो लेवल में रखेंगे भाई। ठीक है, इंटरेक्शन प्रोसेस क्या होती है?
इंटरेक्शन प्रोसेस वो होती है जिसमें यूजर किसी एलोकेशन एप्लीकेशन से डायरेक्ट इंटरेक्ट करता है, जैसे मूवी देखना, प्रोग्रामिंग करना, गेमिंग खेलना आदि। बैच प्रोसेस क्या होती है? बैच प्रोसेस की प्रायोरिटी सबसे कम मानी जाती है। इन्हें बैकग्राउंड प्रोसेस के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। जैसे आपके मोबाइल के अंतर्गत आप जैसे मान लीजिए कोई गाने सुन रहे हैं तो इसके लिए भी ऑडियो ड्राइवर इंस्टॉल्ड है, तो वो बैकग्राउंड में काम कर रहे हैं भाई, ठीक है। तो बहुत सारे ऐसे प्रोसेस आपके मोबाइल के अंदर है जो बैकग्राउंड के अंदर काम करती है, अगर वो नहीं करे तो एप्लीकेशन काम नहीं कर सकती है। तो इसके लिए इनको भी प्रोसेस को एग्जीक्यूट करना जरूरी होता है। इसमें हम बहुत सारी प्रोसेस सिस्टम को दे देते हैं और दे देते हैं और इन सिस्टम प्रोसेस को बैकग्राउंड में एग्जीक्यूट करते रहता है। सिस्टम जो होता है वो बैकग्राउंड में उसको एग्जीक्यूट करता रहता है जब तक कि हम उसको कैंसिल ना कर दें। ऊपर दिए गए चित्र में आप देख सकते हैं कि सिस्टम प्रोसेस के लिए एफसीएफपी यानी first come first serve algorithm का प्रयोग किया गया है। इंटरेक्शन प्रोसेस के लिए शॉर्टेस्ट जॉब फर्स्ट के लिए और बैच प्रोसेस के लिए हमने आर आर यानी round robin, round robin, round robin का जो है हमने यहाँ पर फंडा या एल्गोरिथम जो है यूज किया है। तो ये सारे कॉन्सेप्ट मैंने वैसे मैंने समझा रखे, लेकिन टर्म्स बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट थी, इसलिए मैंने यहाँ पर आपके लिए अलग से ये वीडियो बनाया है। अब देखिए बात करते हैं हम फाइल एलोकेशन मेथड्स के बारे में। ये फाइल एलोकेशन मेथड्स क्या होते हैं? अभी तक जिस भी साथी ने वीडियो को लाइक नहीं किया प्लीज वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें। तो देखिए सबसे पहला कॉन्सेप्ट इसके अंतर्गत क्या आ रहा है, फाइल एलोकेशन मेथड यह डिफाइन करती है, यानी एक परिभाषित करती है। फाइल एलोकेशन यह मेथड जो होता है वो यह डिफाइन करती है कि डिस्क ब्लॉक में कोई भी फाइल किस प्रकार स्टोर होगी। ये डिस्क का ब्लॉक है मान लो, अब इसमें फाइल किस प्रकार से ब्लॉक होगी, इस ब्लॉक में किस प्रकार स्टोर होगी, तो ये डिफाइन किसके द्वारा किया जाता है, फाइल एलोकेशन मेथड के द्वारा। फाइल एलोकेशन दोनों वर्ड को अलग कर दीजिए तो, तो भी आप इसके बारे में वैसे कुछ डिफाइन कर ही सकते हैं। एलोकेशन मतलब उसको आप एलोकेट करना फाइल को, और एलोकेट करने के लिए जो मेथड यूज ले रहे हैं उसको हम फाइल एलोकेशन मेथड कहते हैं। तो यह डिफाइन करते हैं कि ब्लॉक में कोई भी फाइल किस प्रकार स्टोर होगी। ऑपरेटिंग सिस्टम में फाइल को डिस्क ब्लॉक में स्टोर करने के लिए तीन एलोकेशन मेथड का प्रयोग किया जाता है। कितने? तीन। पहला होता है कॉन्टिग्यूस एलोकेशन, दूसरा होता है आपके लिंक्ड एलोकेशन और तीसरा होता है इंडेक्स्ड एलोकेशन। इन तीनों विधियों का प्रयोग डिस्क ब्लॉक को प्रभावपूर्ण तरीके से यूटिलाइज करने तथा फाइल्स को तेजी से एक्सेस करने के लिए किया जाता है। भाई इन तीनों को हम जो है यूज करेंगे तो इसका कुछ ना कुछ अच्छा इफेक्ट तो अपन को मिलेगा, ठीक है ना। परंतु इनके कुछ लाभ भी हैं तो इनके हानियां भी है, जिनको हम आगे करके देखते हैं। सबसे पहले मैं लेता हूं भाई ये पहला कॉन्टिग्यूस फाइल एलोकेशन। कौन सा लेते हैं भाई? File contiguous allocation. तो देखिए फाइल कॉन्टिग्यूस एलोकेशन के अंदर क्या होता है। फाइल कॉन्टिग्यूस कॉन्टिग्यूस एलोकेशन के अंदर क्या होता है कि भाई कॉन्टिग्यूस एलोकेशन मेथड में यूजर को फाइल को क्रिएट करने से पहले फाइल साइज को दर्शाना होता है, यानी उसको रिप्रेजेंट करना पड़ता है। उसके बाद ऑपरेटिंग सिस्टम उस फाइल साइज के आधार पर डिस्क में कॉन्टिग्यूस ब्लॉक ढूंढती है और फाइल को एलोकेट कर देती है।
भाई पहले फ़ाइल साइज़ देंगे हम, ठीक है ना? तो फ़ाइल साइज़ देते ही उसको क्या ऑपरेटिंग सिस्टम को पता चल जाएगा मुझे इसको कौन सा ब्लॉक देना चाहिए उस साइज़ के अनुसार। अगर फ़ाइल के साइज़ का कोई भी कॉन्टिग्यूस ब्लॉक उपलब्ध नहीं होता तो फ़ाइल को क्रिएट नहीं किया जा सकता है। अब इस चित्र के अंतर्गत आपको मैं बता रहा हूँ कि यहाँ पर मेरे पास पाँच फाइल्स हैं और टेबल में प्रत्येक फ़ाइल की लेंथ तथा स्टार्टिंग डिस्क ब्लॉक को दर्शाया गया है। बहुत ईजी है, समझिएगा कैसे सॉल्व किया जाता है इस प्रकार के कॉन्सेप्ट्स को। देखिए मैं यहाँ पर फ़ाइल के टाइप बता रहा हूँ पहले तो, ठीक है, आप इनको देखिएगा। पहला टाइप है आपके काउंट, तो यहाँ पर हम ढूंढते हैं तो ये रहा हमारा काउंट फ़ाइल। उसके बाद देखिए टी आर फ़ाइल का टाइप है एक, ठीक है, एक टी आर नाम की फ़ाइल है, तो ये रहा देखो अपने यहाँ पर टी आर। उसके बाद देखिए यहाँ पर मेल है, तो मैं यहाँ पर मेल का बता देता हूँ, ये रहा हमारे पास मेल। उसके बाद देखिए यहाँ पर अपने पास आता है लिस्ट, तो यहाँ पर देखिए ये रहा अपना लिस्ट, और यहाँ पर अपने पास यहाँ पर कहा गया है एफ़, तो एफ़ को हम यहाँ पर ढूंढेंगे तो ये रहा अपने पास एफ़। अब समझिएगा यहाँ पर एक एक करके कॉन्सेप्ट को समझना बहुत ज्यादा जरूरी है, ध्यान रखिएगा। सबसे पहले काउंट का कह रहा है स्टार्ट, इसका मतलब क्या है कि ये काउंट जो होता है वो कहाँ से स्टार्ट हो रहा है, तो देखो सिंपल सा है कि स्टार्ट हो रहा है ज़ीरो से। अब इसके पास यहाँ पर जो है लेंथ कितनी है, मतलब ये कहाँ तक गया है, तो लेंथ मतलब ये यहाँ पर वन, ज़ीरो और वन तक गया है। इस फाइल साइज का यहाँ पर आप बता सकते हो ये लेंथ जो है इसकी ज़ीरो और वन है, मतलब यहाँ पर टू लेंथ होगी इसकी। तो देखो यहाँ पर ये लेंथ मैंने टू हाईलाइट कर रखी है यहाँ पर। आगे वाली पॉइंट देखिए यहाँ पर दूसरी बात करते हैं हम टीआर की, तो टीआर पे आ जाइए, ये रहा टीआर यहाँ पर। टीआर में देखिए स्टार्ट कहाँ से हो रहा है, चौदह से। अब देखो एक दो तीन, तो देखो टीआर जो है वो चौदह से स्टार्ट हो रही है, इसकी लेंथ कितनी हो गई यहाँ पर भाई, तीन हो गई। अगला देखिए मेल, तो मेल कहाँ पर है, ये रहा अपना मेल। अब मेल कहाँ से स्टार्ट हो रहा है, उन्नीस से, तो स्टार्टिंग कहाँ से हो गई उन्नीस, तो ये देखो उन्नीस से अपने यहाँ पर आए, और इसकी लेंथ कितनी है, एक दो तीन चार पांच और छह, तो देखिए यहाँ पर इसकी साइज की दे रखी है छह। इसी प्रकार देखिए यहाँ पर लिस्ट, तो लिस्ट में क्या है देखिए लिस्ट स्टार्ट हो रही है अट्ठाईस से और इसकी साइज है एक दो तीन और चार, तो देखो ये अट्ठाईस से स्टार्ट हो रहा है और यहाँ पर चार साइज है। लास्ट एफ बचा, तो ये रहा एफ यहाँ पर आपके, तो एफ में यहाँ पर देखो स्टार्ट हो रहा है ये आपके छह से, तो देखो ये छह से स्टार्ट हो रहा है बराबर, इसकी लेंथ है दो, एक और दो, ये देखिए यहाँ पर स्टार्टिंग और लेंथ इसकी दे रखी है। तो I think आपको यहाँ पर अच्छे से समझ में आ चुका होगा। कॉन्टिग्यूस में क्या होता है कि पहले अपन को फाइल साइज बताना जरूरी होता है। फाइल साइज आप जब बताएँगे तभी तो ऑपरेटिंग सिस्टम उसके बेस पर जो है अपने लिए उस ब्लॉक को निरूपित करेगा साइज के लिए, ठीक है। चलिए अब आगे बताते हैं आपको कॉन्टिग्यूस फाइल एलोकेशन के लाभ और हानियाँ। पहला लाभ क्या है, इसको इसको इंप्लीमेंट करना बहुत ही आसान होता है क्योंकि फाइल्स के ब्लॉक को आसानी से ट्रैक किया जा सकता है कि कौन सा ब्लॉक कहाँ है, कौन सा कहाँ पर नहीं है। यह डायरेक्ट एक्सेस तथा सीक्वेंशियल एक्सेस दोनों को सपोर्ट करता है। डायरेक्ट और सीक्वेंशियल एक्सेस का मतलब क्या होता है भाई, मान लीजिए यहाँ पर मेरे पास ये कुछ बॉक्सेज हैं, ये लोकेशंस हैं इनकी।
डायरेक्ट में क्या होगा देखिए यहाँ पर, डायरेक्ट का मतलब है कि मैंने यहाँ पर देख, जैसे ये एक है, ये दो है, ये तीन है, ये चार है, ये पाँच है, ये छह है, मान लो मैंने यहाँ पर ऑर्डर दिया कि मुझे चार नंबर फ़ाइल चाहिए डायरेक्ट, तो मैं यहाँ पर इसको डायरेक्टली एक्सेस कर सकता हूँ। सीक्वेंशियल का मतलब क्या होगा, अगर मैंने सीक्वेंशियल इसको ऑर्डर दिया कि मुझे चार नंबर फ़ाइल पढ़नी है, तो ये पहले एक पे आएगा, फिर दो पे, फिर तीन पे, फिर चार पे आएगा और यहाँ से डेटा ला के देगा। तो ये होता है डायरेक्ट और सीक्वेंशियल एक्सेस। इसमें किसी भी फ़ाइल को आसानी से रीड किया जा सकता है। यह फ़ाइल में रैंडम एक्सेस को भी सपोर्ट करता है, रैंडमली ये फ़ाइल को एक्सेस कर सकता है भाई, जो सपोर्ट कर सकता है। यह बहुत ही तेज विधि होती है। और इसके नुकसान क्या है, इसमें डिस्क इसमें डिस्क फ्रेगमेंटेशन हो सकती है, जिसमें इसमें डिस्क फ्रेगमेंट हो जाती है, इसमें एक्सटर्नल तथा इंटरनल दोनों प्रकार का फ्रेगमेंट हो सकता है। फ़ाइल के साइज़ को बढ़ाने में बहुत ज्यादा परेशानी होती है। फ़ाइल के साइज़ को बढ़ाने में परेशानी होती है क्योंकि ये कॉन्टिग्यूस मेमोरी पर निर्भर करती है। कॉन्टिग्यूस मतलब कंटिन्यू वाली। अगली बात आती है लिंक्ड एलोकेशन के बारे में। क्या है लिंक्ड एलोकेशन? मतलब जो आपने लिंक लिस्ट के बारे में देखा होगा, डेटा स्ट्रक्चर के बारे में, ठीक है, जिसमें क्या होता है कि एक आपके यहाँ पर जो है मेमोरी का जो होता है लोकेशन होता है और उसके बाद यहाँ पर एक पॉइंटर होता है, मेमोरी का फ़ाइल एलोकेशन लोकेशन होता है, उसके बाद उसका जो है पॉइंटर होता है, पॉइंटर नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पर एड्रेस को इंडिकेट करता है, वो इस सिस्टम इसमें है। इस एलोकेशन में प्रत्येक फ़ाइल डिस्क ब्लॉक की लिंक्ड लिस्ट में होती है तथा इसमें फ़ाइल को कंटिन्यूअस ब्लॉक में एलोकेट नहीं किया जाता है। इसमें कॉन्टिग्यूस नहीं होता। इससे पहले मैं क्या था, कॉन्टिग्यूस था उसमें। डिस्क ब्लॉक वह है जो कि डिस्क में कहीं पर भी हो सकता है, इसमें ब्लॉक कहीं पर भी हो सकता है। कैसे होता है अभी मैं बताऊँगा आपको। इस फ़ाइल की डायरेक्टरी, इस फ़ाइल की डायरेक्टरी पहले ब्लॉक तथा अंतिम ब्लॉक के पॉइंटर को कंटेंट करके रखती है। इस विधि को चेन्ड लोकेशन भी कहते हैं। चेन्ड मतलब जो आपस में जुड़े होते हैं ऐसे। अब इसको भी सॉल्व करके दिखा देता हूं आपको। मेरे पास एक फाइल है जीप नाम से। अब देखिए इसके अंतर्गत कि ये स्टार्टिंग बता रहा है यहां पर अपने पास जीरो से। कैसे है ये जीरो, देखिए यहां पर आप यहां पर सबसे पहले देखेंगे तो अपनी स्टार्टिंग कहां से हो रही है भाई, यहां पर इसके अंतर्गत नौ से हो रही है। लेकिन नौ में मैंने यहां पर पॉइंटर क्या दे रखा है, सोलह। पॉइंटर मतलब क्या होता है, जो किसी अन्य वेरिएबल या किसी अन्य लोकेशन को स्टोर करके रखता है। तो यहां पर इसने ऑर्डर दिया है सोलह। अब समझते रहिएगा एक एक करके कि नौ से स्टार्टिंग हुई है, बराबर नौ लिखा हुआ है। अब सोलह से ये गया सीधा एक पे, सॉरी यहां से सोलह का इंडिकेशन दिया तो इसने गया सोलह पे, एड्रेस पे गए सोलह पे, सोलह पे गया तो इसने कहा कि एक पे जाइए, तो ये यहां पर एक पे आ गया। एक के पास गया तो इसने बोला कि आप जाइए दस पे, तो ये यहां से आ गया दस पे। दस पे जैसे ही आया ये तो इसको दिया है यहां पर क्या 25, क्या देखा है 25। अब 25 से जब ये यहां पर किया तो इसने कह दिया माइनस वन, यहाँ पर यानी यहां पर ये स्टॉप, मतलब यहां पर ये एंड कहां से हो गया भाई, यहां पर 25। तो एंडिंग कहां पर है यहां पर आपके 25 पे, स्टार्टिंग कहां पर है यहां पर 9 में। बहुत ही सिंपल सा कॉन्सेप्ट होता है। इसमें क्या होता है कि ये आपने पॉइंटर को, पॉइंटर की मदद से यूजर को जो है ऑपरेटिंग सिस्टम को जो है ये बताता है कि आपकी फाइल यहां पर है, ये इसको यहां पर भेजता है। इस प्रकार से आगे से आगे जुड़े रहते हैं, इसलिए इसको चेन्ड लोकेशन भी कहते हैं, लोकेशन भी कहते हैं।
चैन के रूप में इसको एलोकेट करना फाइल्स को। अगली बारी आती है वो होती है अपनी लिंक्ड एलोकेशन के आ, इस जो अभी बात हमने की थी यहाँ पर लिंक्ड एलोकेशन की, तो इसमें हम इसके लाभ और हानियों को देखते हैं। तो पहला लाभ होता है कि इसमें इस विधि में एक्सटर्नल फ्रेगमेंटेशन नहीं होता है। फ्रेगमेंटेशन क्या होते हैं, इसकी क्या विधि होती है, सारी की सारी वीडियो उपलब्ध है, जिसने कंटिन्यूस देखा तो आज उसको कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही मेरे हिसाब से। इसमें हमें फाइल के साइज को स्पेसिफाई करने की जरूरत नहीं होती है। अगर कोई फ्री ब्लॉक है तो उसे आसानी से यूटिलाइज भी किया जा सकता है। कोई भाई मान लो कोई फाइल ब्लॉक फ्री है तो उसको भी हम यहाँ पर यूटिलाइज कर सकते हैं फाइल्स के साथ। जब तक फ्री ब्लॉक उपलब्ध होते तब तक फाइल के साइज को हम बढ़ा सकते हैं, ठीक है, फाइल के साइज को बढ़ा सकते हैं। इसमें कॉम्पैक्शन को परफॉर्म करने की जरूरत नहीं होती है। ये सीक्वेंशियल एक्सेस को सपोर्ट करता है। सीक्वेंशियल मतलब कंटिन्यूस, ठीक है। अब इसके डिसएडवांटेज भी देख लीजिए। इसमें रैंडम एक्सेस उपलब्ध नहीं होता है। रैंडम एक्सेस हम इसमें किसी को एक्सेस नहीं कर सकते हैं। पॉइंटर के लिए डिस्क ब्लॉक में कुछ जगह की आवश्यकता भी होती है। भाई पॉइंटर का एड्रेस रखेंगे तो कुछ एक्स्ट्रा इसके लिए पॉइंटर की भी जगह रखनी पड़ेगी अपन को। लिंक्ड लिस्ट में कोई भी पॉइंटर टूटा हुआ नहीं होना चाहिए, क्योंकि इस परिस्थिति में पूरी फाइल ही करप्ट हो जाएगी, पूरी फाइल जो है वो करप्ट हो जाएगी। प्रत्येक ब्लॉक, प्रत्येक ब्लॉक को ट्रेवर्स करने की आवश्यकता होती है, जिसमें यह विधि स्लो कार्य करते हैं। भाई पहले ट्रेस करनी पड़ेगी कहां पर कौन सी है कहां पर है, तो उसको ढूंढने में टाइम तो लगेगा, तो इसलिए ये गति जो होती है इसकी धीरे हो जाती है। यह डायरेक्ट एक्सेस को सपोर्ट नहीं करती है, तो ये इसका एक हानि हो गया। सपोर्ट किसको करेगा भाई ये? सीक्वेंशियल एक्सेस को। अभी जस्ट हमने यहां पर देखा था ये सीक्वेंशियल एक्सेस। अगली बारी आती है वो है लास्ट अपनी, वो है अपनी इंडेक्स्ड एलोकेशन। इसमें क्या होती है? इंडेक्स्ड होती है। एक इंडेक्स में कितने जने जो है आपस में जुड़े हुए हैं। यह कॉन्टिग्यूस तथा लिंक्ड एलोकेशन में आने वाले परेशानी को दूर करने के लिए काम आता है। तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ चुका आपके लिए कि कॉन्टिग्यूस जो होता है वो किसके लिए यूज होता है। या ऐसा पूछा जा सकता है कि लिंक्ड और लिंक्ड एलोकेशन में जो कॉन्टिग्यूस तथा लिंक्ड एलोकेशन जो होती है उसके अंतर्गत जो भी प्रॉब्लम्स आती है, एरर आती है, उसको सॉल्व करने के लिए किसका यूज होता है? इंडेक्स्ड एलोकेशन का। इस विधि में एक विशेष प्रकार का ब्लॉक होता है जिसे इंडेक्स्ड ब्लॉक कहा जाता है। क्या कहा जाता है भाई? इंडेक्स्ड ब्लॉक कहा जाता है। इंडेक्स जो भी ब्लॉक बनाए जाएंगे ना विशेष ब्लॉक उसको, यह इंडेक्स्ड ब्लॉक, यह इंडेक्स ब्लॉक फाइल के सभी पॉइंटर को कंटेन किए रहता है, यानी इसके अंतर्गत जो जो पॉइंटर होता है उसको कंटेन रखता है। पॉइंटर क्या करता है? किसी एड्रेस को होल्ड करने में काम आता है। प्रत्येक फाइल का अपना एक इंडेक्स ब्लॉक होता है। डायरेक्टरी एंट्री भी, डायरेक्टरी एंट्री भी इंडेक्स ब्लॉक के एड्रेस को होल्ड करके रखती है, जैसा कि आप यहां पर अभी चित्र में देखेंगे। यहां पर मैं अभी आपको बताने वाला हूं, ठीक है। तो यहां पर अभी आप देखिएगा साथियों कि अपने पास यहां पर देखो ये जीरो है, यहां पर वन है। अब ये सारे ब्लॉक है थर्टी वन, अब इसको छोड़िए आप। यहां पर मेरे पास एक फाइल है जिप नाम से, जिसके पास यहां पर जो है इंडेक्स ब्लॉक कितनी है 90। अभी 19 का क्या खेल है समझिए, देखिए मैं इसको यहाँ पर जूम आउट इसको करके यहाँ पर शो किया गया वैसे तो देखो ये, ये 19 किस किस से कनेक्टेड है, एक से, और 10 से 9 से और किससे कनेक्ट है अभी यहाँ पर 16 से कनेक्ट है और यहाँ पर किससे कनेक्ट है 25 से। तो देखो 9 16 1 10 और 25 ये कनेक्ट थी। अब उसके बाद ये यहाँ पर माइनस वन में चली जाएगी, स्टॉप्ड कंडीशन में भी आप मान सकते हैं इसको, ये चली जाएगी, ठीक है। और यहाँ पर अब इसके क्या एडवांटेज और डिसएडवांटेज हो सकते हैं वो समझिए आप सभी। इसके एडवांटेज में देखिए, यह सबसे ज्यादा प्रयोग की जाने वाली फाइल एलोकेशन मेथड है। यह डायरेक्ट एक्सेस तथा सीक्वेंशियल एक्सेस को भी सपोर्ट करती है। इसमें एक्सटर्नल फ्रेगमेंटेशन नहीं होता, एक्सटर्नल फ्रेगमेंटेशन नहीं होता है। इसमें अगर कोई डाटा ब्लॉक खराब हो जाता तो केवल उसी ब्लॉक का ही नुकसान होगा, अन्य का ब्लॉक का नुकसान नहीं होगा। डिसएडवांटेज क्या है भाई, अगर एक इंडेक्स ब्लॉक में कोई परेशानी आ जाती है तो पूरी फाइल का नुकसान हो जाता है। फाइल का साइज इंडेक्स ब्लॉक पर निर्भर करता है। छोटी फाइल के लिए इंडेक्स ब्लॉक का होना मेमोरी का एक प्रकार का वेस्टेज माना जाता है। और इस विधि में पॉइंटर का ओवरहेड ज्यादा होता है, ये मेमोरी का जो मेमोरी का जो ओवरहेड होता है वो बहुत ज्यादा इसके अंतर्गत माना जाता है। तो ये था साथियों आज का क्लास, जिसके अंतर्गत हमने जो है मल्टी लेवल क्यू शेड्यूलिंग और फाइल एलोकेशन मेथड के बारे में जाना है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। इसी प्रकार हमें सपोर्ट करते रहिएगा, इसी प्रकार लोगों को आप हमारे साथ जोड़ते रहिएगा। इसी के साथ मैं संपत लीड आप सभी से अलविदा लेता हूँ। जय हिंद, जय भारत।